हेलो नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूटीब चैनल स्टेडी मैटेरियल में आज हम बात करेंगे आधुनी शित्रकर किया चारा के बारे में तो चलिए स्टार्ट करती है किया चारा किया चारा का जनम सन 1914 इसवी में आंदर प्रदिश में सिकंद्राबाद नमक स्थान नम किस्थान पर हुआ था तो चलिए स्टार करते हैं किया चारा का पूरा नाम है क्रिष्रीन जी हाव लाजिक आरा इनका जनम हुआ था 14 एस्वी में आंदरपर्देश में सिकंद्राभाद में बोला राम नामत किस्थान पर हुआ था इनके पिता एक ड्राइवर थे और इनकी प्रथम परदर्शनी जो हुई थी तो 1922 में चेतना रेस्टोरेंट में इनकी प्रथम परदर्शनी हुई थी सन 1924 में मराथा बैटिल जल रंग के लिए इन्हें पुरुसकार मिला था मराथा बैटिल इन्होंने एक चितर बनाया था जल रंग माध्यम में जिसके लिए इन्हें पुरुसकारित किया गया था पैग एक ग्रूप होता है जिसमें आर्टिस्ट जुड़े हुए होते हैं पैग में जल संकर अधिक प्रमिश्यारी का पद ग्रहन किया था इन्होंने ये आजीवन कवारे रहे थे लोने विवा नहीं किया आरा की दर्तक पुत्री थी रुकशान पथार रुकसान पठार आरा की दर्तक पुत्री थी रुकसान पठार आरा ने मुंबई में ब्लैक नूट को परदर्शित किया था ये इस्थर चितरन के लिए परसीद थे और नूट पेंटिंग के लिए ये बहुत परसीद थे ये महात्मा कांदि जी के साथ में जेल भी गए थे इनडिपैंडेंडेंस डे प्रोसेशन जो चौदा फीट की विशाल पेंटिंग है इनके द्वारा बनाए गई थी तो इनडिपैंडेंडेंडे प्रोसेशनs जो 24 फिट की विशाल पेंटिंग है तो वो इनी के द्वारा निर्मित की गई थी इनकी कुछ फेमस जो पेंटिंग रही है हरा सेप जो बहुत बूचा जाता है हरा सेप इनके द्वारा ही बनाये गया था लाल मेच चीनी बरतन उनमुक्त घोड़े की पस्ट दौर मेले से वापस लकट डोहोर चक्की पीसने वाली गाओ के छोर पर हाट वजार नरतक बन मैंशो धान कूटते हुए सोतंतरता दिवस की उल्ला समय जाकी टोकरों में रखे पात्र सुसजित पात्र प्रहता काली नाश्टे की मेच और मचली यह इनके कुछ परमुक्षितर है